और अब जरा सोचिए, आप वंदे भारत जैसी प्रीमियम ट्रेन में सफर कर रहे हैं, ट्रेन में भूख लगी तो खाना ऑर्डर किया, लेकिन जो खाना आपको सर्व किया गया उसमें कॉकरोच निकला है। भोपाल जबलपुर वंदे भारत में सफर करे एक यात्री के साथ हूबहू ऐसा हुआ है। मामला सामने आने के बाद रेलवे में भी हड़कंप की स्थिति। देखिए पूरी रिपोर्ट।
Vande Bharat train शानदार सफर के लिए जाना जाता है। बात रफ्तार की हो या ट्रेन में मिलने वाली सुविधाओं की, हर चीज के लिए बेहतरीन। लेकिन ट्रेन में यात्रियों को जो खाना परोसा जा रहा है उसके बारे में जानकर आप हैरान रह जाएंगे। ये तस्वीर देखिए, ये कोई रेसिपी नहीं, वंदे भारत में यात्री को दिए गए इस खाने में कॉकरोच है। जी हाँ, ट्रेन में यात्रियों को खाने के नाम पर कॉकरोच दिया जा रहा है। मामला भोपाल जबलपुर वंदे भारत ट्रेन का है। ट्रेन में एक यात्री ने खाना बुक किया था, लेकिन जो खाने की दो थाली दी गई उसमें कॉकरोच था। नाराज यात्री ने एक्स पर पोस्ट कर पीएम मोदी और रेल मंत्रालय को इसकी जानकारी दी। जबलपुर रेलवे स्टेशन पर रेलवे अधिकारियों से लिखित शिकायत भी की गई, जिसके बाद रेलवे में हड़कंप मच गया। अब फौरन कार्रवाई भी की गई। रेलवे ने केटरिंग ठेकेदार पर 45,000 का जुर्माना भी लगाया।
ये IRCTC द्वारा इसमें खाद्य पदार्थ उपलब्ध कराए जाते हैं, तो हमने उनको भी संज्ञानित किया है और इसके अलावा 20,000 रुपये डिवीज़न ने अपने माध्यम से इसमें फ़ाइन लगाया है। साथ ही मुझे बाद में मालूम पड़ा 25,000 रुपये IRCTC द्वारा भी उस वेंडर पर फ़ाइन लगाया गया है। तो हम निरंतर इस प्रयास में रहते हैं कि हमेशा अच्छा खाद्य पदार्थ मिले यात्रियों को और उनको कोई असुविधा का सामना न करना पड़े।
ट्रेन में खाने की गुणवत्ता को लेकर आए दिन शिकायतें सामने आती हैं, लेकिन वंदे भारत जैसी प्रीमियम ट्रेन के खाने में कॉकरोच मिलना कई सवाल खड़े कर रहा है। Bureau report, news 18।